नमस्कार, भारत टीवी में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय। हमारे साथ में योगेश कुमार भाटी जी हैं। इनका परिचय देने से पहले बताऊंगी, गौ गौ ग्रास सेवा जो एक रिक्शा या गाड़ी हमारे क्षेत्रों में घूमती है, वो उसके संस्थापक योगेश जी हैं। साथ ही साथ बीजेपी के वरिष्ठ कार्यकर्ता हैं। अपने आप को हालांकि बीजेपी के जो प्रधानमंत्री हैं वो भी ये कहते हैं कि पद भले ही बड़ा हो या छोटा, कार्यकर्ता हम छोटे से हैं। योगेश जी, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल में, भारत टीवी में।
नमस्कार।
जो पीएम स्वनिधि योजना है या जो हमारे रेडी पटरी वाले लोगों को मिल दस हज़ार का, सॉरी माफ़ कीजिएगा, उसके लिए सर क्या क्या प्रोसेस है और क्या ये प्रक्रिया है?
दस हज़ार। ये प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत हमारे रेहड़ी पटरी वाले और खोमचा जो छोटे छोटे दुकानदार होते हैं रोड पर जो बैठते हैं, उनके लिए दस हज़ार रुपये के लोन की व्यवस्था बनाई है सरकार ने।
जी।
और इस लोन में आपने ग्यारह आसान किस्तों में इस पैसे को वापस देना है।
ठीक है।
और आप अगर इस पैसे को आप टाइम से इसको दे देते हैं तो उसमें आपको सात परसेंट की छूट भी है।
ठीक है।
तो आपको मतलब सात परसेंट के हिसाब से सात सौ रुपये के आसपास आपको वापस मिल जाता है।
रिवॉर्ड मिल जाता है। जी।
और अगर डिजिटल आप पेमेंट करते हैं तो उसमें अप्रोक्स बारह सौ रुपये के आसपास रिफंड आपको मिलता है।
जी। तो सर अ, सभी निगम पार्षद इसको प्रमुखता से बढ़ावा दे रहे हैं, सब कार्य कर रहे हैं, क्या कहेंगे सर अ, इसके कितने फायदे लोगों तक पहुंच पा रहे हैं, लाभान्वित हो पा रहे हैं लोग?
देखो जी, हमारे सौभाग्य की बात है कि श्री नरेंद्र मोदी जी जैसे प्रधानमंत्री हमारे देश का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और हमारे देश को वो स्वावलंबी योजनाओं के अंतर्गत और स्वनिधि योजनाओं के साथ साथ और आत्मनिर्भर भारत की ओर अग्रसर कर रहे हैं।
जी। जी जी जी।
अब इसमें कुछ ना कुछ योजना किसी भी तरीके से वो लाते रहते हैं ताकि लोगों को जो ज़मीनी स्तर पे जो कहते हैं ना कि पंक्ति में खड़ा हुआ आखिरी व्यक्ति जो है उस तक लाभ पहुंच सके, तो उसके लिए कार्य कर रहे हैं।
लाभ पहुंच जाए। जी।
अब मान लो जैसे हम हम दिल्ली की बात करते हैं, हम तो दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली की बात करें तो यहाँ पर अब एमसीडी के माध्यम से प्रधानमंत्री जो स्वनिधि योजना है उसको उन्होंने योजना को भी लोगों को रेडी पटरी वालों को पैसा मिल सके इस इस योजना को लेकर आए हैं।
जी।
अब मान लो बात करते हैं पार्षद की, अब पार्षद तो देखो कुछ पार्षद आम आदमी पार्टी से भी हैं, कुछ कांग्रेस के भी हैं, तो और अधिकतर तो आपको पता है कि एमसीडी और इसमें हमारे निगम में बीजेपी है।
जी। जी।
जब बीजेपी है तो अब सारे जितने भी पार्षद हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और हर व्यक्ति तक ये योजना पहुंच सके उसके लिए लगे हुए हैं।
जी। जी।
अब अब कई जगह ऐसा भी हो रहा है कि भाई अब मैं नाम तो नहीं लेना चाहता था लेकिन नाम फिर भी मैं लेता हूँ। कई अब मान लो एक JhilmilWard है, JhilmilWard के पूर्व निगम पार्षद हैं पंकज लूथरा जी, उन्होंने इस योजना को इस तरीके से पहले लाइव Facebook पर आए और प्रचार किया रिक्शों के माध्यम से कि दस हज़ार रुपये का लोन हम दे रहे हैं और <clears throat> ये छूट हम मिल रही है, अब इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको ले सकें।
जी। जी।
मतलब उन्होंने इस लोन को इस तरीके से लोगों को बताया कि जैसे वो अपने पर्सनल अपने पैसे से, अपनी जेब में से पैसे को दे के वो लोगों की सेवा करना चाह रहे हैं।
जी। जी।
ठीक है, अभी आ, शायद आपका ही इंटरव्यू था, मैंने आप
जी, हमने जी भारत टीवी ने इंटरव्यू किया है सर।
हाँ मैंने आपका इंटरव्यू देखा उसमें, तो उसमें जो आ, कहते हैं निगम पार्षदा गीतिका पंकज लूथरा जी के पति, क्योंकि अभी तो उनके वो पति हैं ना, वो निगम पार्षद थोड़ी हैं, है ना।
जी। रहेंगे सर, बिल्कुल सर, पूर्व निगम पार्षद तो माने जाएंगे।
तो देखो जी, पूर्व निगम पार्षद हैं, लेकिन बात तो अभी की है ना, पूर्व निगम पार्षद हैं, उनका कहना है कि वो सबसे बढ़िया काम कर रहे हैं, भाजपा बेकार है।
जी। जी।
आप ये बताओ, ये कांग्रेस पार्टी के खून में ही ऐसा है क्या? अब ऊपर पप्पू से लेके और नीचे तक जो कुछ भी नहीं है, जिस प्रधानमंत्री योजना के अंतर्गत वो लोन बांट रहे हैं, ठीक है, आप उनको श्रेय नहीं देना चाहते, लेकिन आप मतलब जिस योजना जो भाजपा सरकार योजना लेके आ रही है, उस योजना को आप यही बोले कि भाजपा ही बेकार है, मतलब उस योजना के तहत आप लोगों में अपना नाम करना चाहते हैं और भाजपा को आप कह रहे हो बेकार भी है।
सर, क्या उनका जो विषय था, क्योंकि इंटरव्यू मेरे द्वारा हुआ था, कहीं ना कहीं दो इनमें आपने बातें कही हैं। एक ये कि भाजपा की द्वारा जो ये योजना है उसको आप बढ़ावा दे रहे हैं और अपना नाम ज़्यादा कर रहे हैं। दूसरा प्रचार बात आपने कही कि भाजपा को ही बेकार बता रहे हैं। तो जहां बात है योजना की, तो उन्हों कहीं ना कहीं आ, हमारी तरफ से मुझे ऐसा लगता है कि उन्होंने अगर अपनी तरफ से किया है तो फ़ायदा तो लोगों तक ही पहुंच रहा है और पार्टी भाजपा की जो राज ये योजना है वही लोगों तक पहुंच रही है। तो भले ही रास्ता डाइवर्ट करके पहुंच रही है, लेकिन हमारा उद्देश्य है व्यक्ति तक, विशेष व्यक्ति तक पहुंचना।
नहीं नहीं, देखो, मैं मैं इस बात के खिलाफ नहीं हूँ, मैंने ये नहीं बोला कि वो अच्छा काम नहीं करे, तो देखो जी ये तो अच्छी बात है भाई, प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना आई है, उसका ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक फ़ायदा पहुँचे, इसके लिए तो पार्षदों को तो काम दिया है।
जी जी। जी। और सर, जो बेकार शब्द मुझे लगता है, उनका ये कहना है कि जहां तेरह हजार करोड़ की मांग बीजेपी कर रही है और जहां पच्चीस सौ करोड़ की बात आम आदमी पार्टी कर रही है, वहां उन्होंने ये शब्द का प्रयोग किया कि दोनों ही पार्टी बेकार है।
आप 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 मुझे एक बात बता दो, जब तेरह हज़ार करोड़ के लिए हमारा भाजपा का सामान्य करता कार्यकर्ता मेरे जैसा जो ज़मीन से लेके और शिखर पे हमारे जो शीर्ष नेतृत्व वाले जो नेता हैं, हर तरीके से दाम दंड भेद, हर तरीके से धरने से प्रदर्शन से तेरह हज़ार करोड़ के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं।
जी। जी। सही बात है।
क्या किसी भी एक कांग्रेस के नेता ने या किसी भी एक पार्षद ने कांग्रेस के ने एक बार भी बोला कि भैया क्यों नहीं दे रहे? वो फंड क्या उनके लिए नहीं आएगा? वो जो तेरह हज़ार करोड़ का फंड है वो सिर्फ जो भाजपा के पार्षद है उनको ही मिलना है, कांग्रेस के पार्षद को नहीं मिलना।
बिल्कुल आएगा। जी, सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही बात है।
तो किसी ने भी एक बार भी बोला कि भाई आपने क्यों नहीं दिया? अब रही बात इस बात की कि ढाई हज़ार करोड़ रुपए का लोन, ओ ढाई हज़ार करोड़ का घोटाला आम आदमी पार्टी ने बोला बीजेपी कर रही है।
जी। जी जी जी।
ठीक है, अब देखो, अब आपको मालूम है ये वही केजरीवाल है जिसके पास शीला दीक्षित के खिलाफ इतने सबूत हुआ करते थे और फिर वो गायब हो गए।
सही बात है। और छू भी नहीं पाए, और वो छू भी नहीं पाए उन्हें।
ये झूठ झूठ की दुकान है, झूठ की दुकान के आगे कुछ नहीं चलता।
जी।
जब इसको दिख रहा है कि भाई ये तेरह हज़ार करोड़ के लिए धरना दे रहे हैं तो इसने कुछ ना कुछ तो बोलना ही है।
सही कह रहे हैं। और सर कहीं ना कहीं जो कि प्रोसेस है ऑनलाइन हो चुके हैं, तो सारी चीज़ें, बहुत छोटा घोटाला तो है नहीं कि आंखों के नीचे से हो जाएगा और पता नहीं चलेगा, जाहिर सी बात है बड़ा घोटाला हो, अगर आप जिक्र कर रहे हैं तो बड़ा घोटाले की जिक्र कर रहे हैं।
देखो जी, घोटाला हमने ये नहीं कहा कि तेरह हज़ार रुपये का घोटाला हुआ, हमने कहा कि तेरह हज़ार रुपये का जो एमसीडी का जो फंड है, जो प्रधानमंत्री जो केंद्र सरकार के थ्रू आता है, ठीक है, राज्य सरकार को आता है, राज्य सरकार फिर एमसीडी को देती है, ठीक है।
आपने तो डिमांड की है, बजट मांगा है, फंड मांगा है। जी। जी।
हमने सिर्फ अपना जो एमसीडी का जो पैसा है, जो बकाया निकलता है, हमने वो मांगा है, ठीक है, और उसमें हमको लड़ाई लड़ भी नहीं रहे हैं।
सही बात है।
अगर वो पैसा आएगा तो जो आप ये लगा लो कि मिड डे मील के बच्चों हो गए, उनकी पैसे जाने हैं, सरकारी जितने कर्मचारियों का वेतन जाना है, डॉ-, डॉक्टर्स की सैलरी जानी है जो एमसीडी के अंतर्गत आते हैं, तो कोई गलत थोड़ी मांग रहे हैं।
कर्मचारियों का वेतन है, पेंशन नहीं है सर, सैलरी नहीं है। जी।
अब उसमें, अब देखो सारी बात अपनी जगह ठीक है, मुझे कोई भी पार्षद हो, किसी भी पार्टी का हो, ठीक, सिर्फ हमें, मेरे को जो ऑब्जेक्शन हुआ या कोई हम कहते कि हमारे को दिल को कोई बात लगी, हमें इस बात देखो जी, समाज के लिए काम कर रहे हो, अच्छा करो बुरा करो, वो आप जब जनता दोबारा आएगी ना, वो आपको अपने आप बता देगी आपका हाल क्या है क्या नहीं है।
जी। जी। वो चुन लेंगे। जी। जी जी।
लेकिन किसी चीज़ को आप वो कहते हैं ना कि खून में ही है, ऐसे ऐसे ही वो पप्पू है, आपको मालूम है मैं पप्पू किसको बोल रहा हूँ, और ऐसे ही ये छुटभैया नेता हो गए, अरे तुम्हारे को मालूम ही नहीं है तुम क्या चीज़ें बोलते रहते हो क्या नहीं कर रहे, जिसका खा रहे हो उसी में छेद कर रहे हो।
श्रेय लेना। जी। <laughs> हम्म। जी। जी।
अब कम से कम अपनी लिमिट होनी चाहिए बोलने के, थोड़ा सा तरीका होता है बोलने का, ठीक है।
जी।
आपको अपनी राजनीति करनी करो, बाकी अभी तो आपको पता ही है नगर निगम के अगले साल इलेक्शन है।
तो सर क्या आपको ये लगता है कि वा-, वा-, देश में अच्छे दिन आ चुके हैं? जिस तरीके से मैं आप, आपकी बातों को समझ रही हूँ, क्या भाजपा की बात करें तो अच्छे दिन भाजपा ले आई है लोगों के लिए?
देखो देखो जी, आप अगर मैं कुछ बोलूँगा तो आप बोलोगे कि भाई आप तो भाजपा के कार्यकर्ता हो तो आप तो बोलोगे ही।
जी।
जिस दिन जनता बोलना शुरू कर देगी, अच्छे दिन उस दिन आएंगे। और हम, हमारे प्रधानमंत्री, हमारे भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के सभी लोग और हम सभी, हम सब उसी संघर्ष में और उसी तरफ हैं कि हमारे एक दिन हमारे पास ऐसा आए कि हम, हमारे कोई भी भाई बेरोजगार ना रहे, किसी को भी कोई परेशानी ना रहे, और वो, वो दिन एक दिन जरूर आएगा।
जी। जी। वो दिन ज़रूर आएगा। और सर एक जो चर्चा बार-बार चलती है काला धन को लेकर के, उस पर क्या कहेंगे सर, विदेश से जो काला धन आना था?
अब देखो जी, काला धन, देखो हर चीज़ की एक कहते हैं ना, कई चीज़ें होती हैं हम उदाहरण के रूप में बोल देते हैं। कोई चीज़ अब उसको काला धन आएगा कि नहीं आएगा, वो कहाँ गया कहाँ नहीं गया, उस पर देखो कोई चर्चा का विषय है नहीं। अब किसी भी चीज़ को लेके आप मान लो आपने कहा कि वहाँ से बैंक से वहाँ से पैसा आना था, वो एक उदाहरण के तौर में थे।
जी।
चीज़ों को जो नोटबंदी से करी, नोटबंदी में आप ये लगा लो कि एक करेंसी के चार चार नोट थे, वो सारे के सारे ख़त्म हो गए, सारे के सारे आप विदेशी मुद्रा जितनी मान लो पाकिस्तान में हमारे देश के नोट छपते थे, आप समझ जो टेन वो टेरर फंडिंग होती थी, वो सारी की सारी ख़त्म हुई।
जी बिल्कुल। जी। जी। जी।
तो वो जब रूप बदल दिया गया, जब हमें लगा कि कुछ चीज़ें पॉसिबल है नहीं है, वो उसमें टाइम लग रहा है, तो इसे नोटबंदी किस लिए करी थी? इसीलिए तो करी थी।
सही बात है। जी।
आज आज देख लो जितने भी कमर टूटी हुई है सारे आतंकवादियों की, पहले कितने ब्लास्ट हुआ करते थे, कहाँ से फंडिंग होती थी, अब क्या हो रहा है?
बिल्कुल। जी। सांसद तक हमला हो गया, संसद पे हमला हो गया।
बिल्कुल, अब वो सब चीज़ें अब धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही हैं।
जी।
और रही मोदी जी को गाली देने की, देखो जी जिसने गाली देनी है वो देता रहे।
<laughs>
आपने अभी भी देखा होगा कश्मीर में अभी चुनाव हुए हैं, प्रधान वगैरह के पंचायती चुनाव हुए हैं, और कई जगह चुनावों में जितने भी छोटे छोटे चुनाव हुए, चंडीगढ़ हो गया, इन सब में मोदी जी को देखो भाजपा को बढ़त मिली है और भाजपा की चीज़ें बनी है।
जी। सर बंगाल पर क्या कहेंगे, बंगाल पर जीतेंगे इस बार भाजपा?
देखो जी जी हम हम जहाँ पे हम हर तन मन हमारा खून पसीना हर तरीके से हम लगा हुआ है कि जो देश सेवा में बेहतर हो सके वो हम करें, बाकी जो पार्टी करेगी वो हम पार्टी के साथ।
सर सिर्फ अंतिम सवाल ये, निगम 2022 कौन वापस आएगा? क्या आम आदमी पार्टी पूरे जोर शोर से लगी है? और कांग्रेस का भी कहना यह है कि हम पीछे नहीं हैं, भले ही आपने जिक्र कई बार किया है कि वो नहीं दिखते, लेकिन वो उनका कहना है हम हमारा हमारा आना निश्चित है, या वापस से कमल खिल जाएगा कीचड़ में?
देखिए कुछ समय होता है कि इस बार दोबारा से हम अपनी दिल्ली की जनता का आदर करते हैं, क्योंकि उन निरादर हम जनता का नहीं कर सकते कि जनता ने ही चुन के दोबारा केजरीवाल को कुर्सी पे बैठाया है, ठीक है।
जी। बिल्कुल।
लेकिन वो झूठ की दुकान थी, बिजली फ्री, पानी फ्री। अभी एक साल में अभी जहाँ पर अब जैसे अपना ये कोरोना के टाइम पे लाखों लोगों को खाना बट गया, पता नहीं कहाँ से सब का, कागजों में ही बट गया, क्या हुआ क्या नहीं।
सही बात है। जी जी जी।
तो अब सब जनता को सब समझ में आ चुका है क्या होना क्या नहीं होना, और उसका जवाब हमसे बेहतर जनता देगी।
बिल्कुल सही बात है। आपने योगेश कुमार भाटी जी को सुना, बेबाक सारी बातें इन्होंने की, चाहे वो भाजपा को लेकर के हो, कांग्रेस को लेकर के हो या आम आदमी पार्टी को लेकर के हो। एक ही बात इन्होंने बार बार दोहराई है कि सत्य की ही जीत होगी, जो सच्चाई है, जो विकास कार्य भाजपा द्वारा किए जा रहे हैं और लोगों तक वो लाभ पहुंचाए जा रहे हैं, लोगों को सब दिख रहा है। और भाजपा के हिसाब से, यानी कि भाटी जी के हिसाब से, निश्चित तौर पर भाजपा ही आने वाली है वापस से निगम में।